Goanvarta Liveचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा. भगवान श्रीराम आपल्या वडिलांच्या सन्मानार्थ राजवाड्यातून बाहेर पडून वनवासात गेले अशी शिकवण हिंदू धर्म देतो. मात्र सत्तेसाठी हपापलेल्या विश्वजित राणेंनी वडिलांनाच आव्हान देणं लाजिरवाणं आहे, अशा शब्दात आम आदमी पार्टीचे राष्ट्रीय समन्वयक तथा दिल्लीचे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल यांनी विश्वजित यांच्यावर टीका केली. मंत्र्यांपासून ते सरकारी अधिकाऱ्यांपर्यंत सर्वजण घोटाळ्यांमध्ये गुंतलेले असतात. ही स्थिती बदलायला हवी आणि ती धमक गोव्याच्या जनतेत आहे, असं केजरीवाल म्हणाले. येत्या निवडणुकीत गोमंतकीयांना क्रांती घडवून आणावी लागेल, जनतेला प्रामाणिक सरकार निवडावं लागेल आणि ही भ्रष्ट व्यवस्था संपुष्टात आणावी लागेल, असं आवाहन अरविंद केजरीवाल यांनी केलं.
भाजपा के मंत्री विश्वजीत राणे जी ने ऐलान किया है कि वो अपने पिताजी प्रताप राणे जी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे. उन्होंने ऐलान किया है कि वो चुनाव में अपने पिताजी को हराएंगे. ये goa में चल क्या रहा है? क्या हो रहा है ये? सत्ता पाने का इतना पागलपन कि अपने पिताजी को भी भूल गए. हम लोग हिंदू हैं, भगवान राम की पूजा करने वाले लोग. भगवान राम ने अपने पिता के कहने पे राजपाट छोड़ दिया, 14 साल वनवास चले गए. अपने आप को हिंदू कहने वाला भाजपा का ये मंत्री विश्वजीत राणे अपने पिताजी को चुनाव में हराएंगे ये. और ये कैसी सरकार है goa की? एक और मंत्री हैं जो सेक्स स्कैंडल में फंसे हुए हैं, उन्हें इस्तीफा देना पड़ा. एक मंत्री ने कोरोना में लोगों की मदद करने की बजाय वेंटिलेटर और ऑक्सीजन स्कैम कर रहे थे. एक मंत्री उनके ऊपर पावर सेक्टर में स्कैम करने के आरोप हैं. एक और मंत्री हैं उन पे लेबर स्कैम करने का आरोप है. एक मंत्री हैं जो हमारे बच्चों को नौकरी देने के लिए रिश्वत लेने का आरोप है उनके ऊपर. एक मंत्री ने तो कचरे को भी नहीं छोड़ा, उन पर कचरे का स्कैम करने का आरोप है. ऐसे लोग goa को विकास कर सकते हैं कभी? बिल्कुल नहीं करेंगे. ऐसे लोग केवल और केवल अपना घर भरेंगे. इस बार चुनाव में हमें केवल चेहरे और पार्टी नहीं बदलने, पूरा का पूरा सिस्टम बदलना है. ये चुनाव एक क्रांति होगा. इस बार सब कुछ बदलना है. ये सारे नेता, मंत्री, मुख्यमंत्री, ये सभी पुरानी पार्टियां, सब कुछ बदल दो. इस बार एक कट्टर ईमानदार सरकार बनानी है. अब goa में जनता का राज होगा, जनता राज करेगी, सत्ता सीधे जनता के हाथ में होगी. इस बार करप्ट आउट, ऑनेस्ट इन.